हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आज अपन स्टार्ट करेंगे क्लास 12th केमिस्ट्री में Electrochemistry का Part-4। अगर अभी तक आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा हो तो आप इस कार्ड पर क्लिक करके उसे विजिट कर सकते हैं। आज के वीडियो में अपन दो टॉपिक करने वाले हैं। एक तो ये समझेंगे कि Limiting Molar Conductivity क्या होती है और एक Kohlrausch Law और उसकी एप्लीकेशन को समझेंगे। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि Limiting Molar Conductivity क्या होती है। तो जो अपन ने लास्ट वीडियो किया था उसमें अपन ने देखा था कि मोलर कंडक्टिविटी जो होती है वो इंक्रीज होती है जब अपन कंसंट्रेशन डिक्रीज करते हैं या फिर डाइल्यूशन को क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं। तो मोलर कंडक्टिविटी क्या होती है, इंक्रीज। डाइल्यूशन के साथ साथ मोलर कंडक्टिविटी इंक्रीज होती है। कंसंट्रेशन कम करने पर मोलर कंडक्टिविटी इंक्रीज होती है। कंसंट्रेशन को कम करना या डाइल्यूशन को बढ़ाना एक ही बात होती है, ठीक है। तो अगर अपन कंसंट्रेशन कम करते हैं और मोलर कंडक्टिविटी बढ़ती है, इसका मतलब कंसंट्रेशन कम करते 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 एक कंसंट्रेशन ऐसी आएगी जिस पर मोलर कंडक्टिविटी बढ़ती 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 क्या हो जाएगी, इनफाइनाइट। अब कब इनफाइनाइट होगी, जब कंसंट्रेशन ऑलमोस्ट अप्रोच करेगी जीरो के। तो when concentration approach to zero या फिर कंसंट्रेशन जीरो को अप्रोच कर रही है तो अपन क्या समझ सकते हैं, डाइल्यूशन उसका उल्टा होता है, तो वो इनफाइनाइट को अप्रोच कर रहा है। ऐसे समय जो मोलर कंडक्टिविटी होगी उसे कहेंगे Limiting Molar Conductivity, ठीक है। और Limiting Molar Conductivity के लिए लैम्डा एम के ऊपर जीरो लगाते हैं। जीरो क्यों लगाते हैं, क्योंकि इस समय कंसंट्रेशन कितनी है, ऑलमोस्ट जीरो। आप लैम्डा एम के ऊपर इनफाइनाइट वर्ड भी लगा सकते हैं, कुछ बुक्स में लिखा रहता है, एनसीईआरटी में ये सिंबल लिखा हुआ है, कुछ बुक्स में ये सिंबल लिखा हुआ है, या इनफाइनाइट क्या डिनोट कर रहा है, फिर वो डाइल्यूशन को डिनोट कर रहा होगा, ठीक है। तो अगर कंसंट्रेशन के हिसाब से लिखे तो ऊपर जीरो लगा दो, डाइल्यूशन के हिसाब से लिखे तो ऊपर इनफाइनाइट लगा दो, ठीक है। अब दो तरह के इलेक्ट्रोलाइट होते हैं, एक होता है स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट और एक होता है वीक इलेक्ट्रोलाइट। देखो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट वो होते हैं जो मतलब पानी में डिसॉल्व करने पर कंप्लीटली आयोनाइज होते हैं, ऑलमोस्ट कंप्लीटली आयोनाइज होते हैं, उन्हें अपन क्या कहते हैं, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट। और वीक इलेक्ट्रोलाइट जो होते हैं वो सिर्फ 5 या 10% के आसपास क्या कर पाते हैं, आयोनाइज हो पाते हैं या कम आयोनाइज होते हैं, उन्हें अपन वीक इलेक्ट्रोलाइट कहते हैं। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के क्या क्या एग्जाम्पल होते हैं, देखो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट कौन कौन से होंगे, मैं यही लिख देता हूं। स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, स्ट्रॉन्ग बेस होंगे, और सारे तरह के सॉल्ट किस में आते हैं, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में आते हैं। तो इसके लिए अपन समझते हैं कि, अ, पहले अपन ये देखेंगे कि मोलर कंडक्टिविटी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की कैसे वेरी करती है कंसंट्रेशन के साथ, और फिर अपन देखेंगे कि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए Limiting Molar Conductivity कैसे निकालते हैं।
तो as we increase dilution the molar conductivity increase. ये तो अपन जानते हैं, ये अपन ऊपर भी लिखे हुए हैं कि जैसे जैसे डाइल्यूशन बढ़ाते हैं मोलर कंडक्टिविटी बढ़ती है, चाहे फिर वो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट हो चाहे वो वीक इलेक्ट्रोलाइट हो, लेकिन किस पैटर्न में इंक्रीज होती है वो फर्क होगा। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के केस में इंक्रीमेंट तो हो रहा है पर इंक्रीमेंट क्या है, काफी स्लो है। जैसे देखो एक ये ग्राफ में इस तरफ मोलर कंडक्टिविटी ले रखी है, इस तरफ क्या ले रखी है, कंसंट्रेशन, ठीक है। रूट सी क्यों है, एक रिलेशन है इसलिए रूट सी ले रखा है, सी की पावर वन बाई टू भी लिख सकते हैं। इस तरफ जाने पर कंसंट्रेशन बढ़ रही है तो इस तरफ जाएंगे तो डाइल्यूशन बढ़ेगा, भाई इस तरफ कंसंट्रेशन बढ़ रही है तो इस तरफ जाने पे डाइल्यूशन घटेगा, तो इस तरफ जाने पे डाइल्यूशन बढ़ेगा। और अपन इफेक्ट कैसे समझ रहे हैं, डाइल्यूशन के बढ़ने के पैटर्न में, इसलिए अपन को ग्राफ को इस तरफ से इस तरफ रीड करना है। ऐसे समझना है, स्टार्ट में ग्राफ यहां पर है, ठीक है। अब जैसे जैसे इस तरफ जाऊंगा वैसे वैसे डाइल्यूशन बढ़ता जाएगा, तो जैसे जैसे इस तरफ जा रहा हूं देखो ये वैल्यू बढ़ती जा रही है, तो जैसे जैसे डाइल्यूशन बढ़ाते हैं मोलर कंडक्टिविटी बढ़ रही है, लेकिन वो एकदम ऑलमोस्ट ऐसे बहुत धीरे बढ़ रही है, ऐसे एकदम सीधी ऐसे नहीं बढ़ रही जैसे कि जनरली ग्राफ खींचते हैं तो ऐसे एकदम सीधी हो गई या फिर ऐसे एकदम ऐसे हो गई, इस पैटर्न में नहीं बढ़ रही। ऑलमोस्ट ये हॉरिजॉन्टल लाइन के थोड़ा सा ऊपर, मतलब बढ़ तो रही है पर धीरे बढ़ रही है। एक चीज मैं वापस रिपीट करता हूं, इस ग्राफ को इस तरफ से इस तरफ क्यों रीड करना है, क्योंकि इस तरफ से इस तरफ कंसंट्रेशन दे रखी है तो इधर से इधर जाएंगे तो डाइल्यूशन होगी। अपन ये बताना चाहते हैं कि डाइल्यूशन बढ़ने के साथ साथ मोलर कंडक्टिविटी बढ़ती है। अब ये कम क्यों बढ़ रही है उसका कारण पढ़ेंगे। तो कम इसलिए बढ़ रही है, देखो स्ट्रॉन्ग डाइल्यूशन करने पर अक्सर क्या होता है, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन बढ़ता है, मतलब और डिसोसिएट होते हैं, जो जनरली नहीं डिसोसिएट हो रहे थे वो भी डिसोसिएट होने लगते हैं। लेकिन स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट तो ऑलरेडी क्या होते हैं, पहले से ही डिसोसिएट होते हैं। इसका क्या मतलब होगा कि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के केस में डाइल्यूशन का बढ़ाने पर कुछ डिसोसिएशन पे तो खास फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि वो ऑलरेडी पूरा डिसोसिएट हो रखा है। अब क्या होगा, डाइल्यूट करने पे सॉल्वेंट जो है जिसमें आयन मूव करेंगे उनका मोशन थोड़ा आसान हो जाएगा, क्योंकि डाइल्यूट करने पर वो थोड़ा पतला हो जाएगा, ऐसे समझ सकते हो आप, ठीक है। तो उसमें आयंस को मूव करना आसान होगा। तो it is due to the fact that the strong electrolyte already ionise almost completely, थोड़ा बहुत और आयोनाइज हो जाएगा। लेम जो मोलर कंडक्टिविटी होती है वो फिर इंक्रीज क्यों हो रही है, क्योंकि ease of ion movement, ion का मूवमेंट आसान हो जाएगा डाइल्यूशन की वजह से, उसका कुछ खास फर्क नहीं पड़ेगा, इसलिए स्लोली इंक्रीज होती है। इसको एक रिलेशन से समझ सकते हैं, ये मोलर कंडक्टिविटी है, ये Limiting Molar Conductivity है, ये कांस्टेंट है और ये क्या है कंसंट्रेशन। इसको अपन कर रहे हैं y equal to C plus M X, M X plus C लिखो, C plus M x लिखो, उससे कंपेयर कर रहे हैं। तो y की जगह क्या आ रहा है, मोलर कंडक्टिविटी। देखो ये y axis पे अपन ने मोलर कंडक्टिविटी ले ली।
X की जगह क्या आ रहा है? रूट सी, या x की जगह रूट सी। मैंने स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन आपको केमिकल काइनेटिक्स में भी बहुत सारे ग्राफ बनवाए थे, वही पैटर्न इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। X का मल्टीपल जो होता है स्लोप होता है, तो रूट सी का मल्टीपल क्या है? A, वो स्लोप होगा, और स्लोप कैसी आ रही है? नेगेटिव। तो रूट सी के हिसाब से ये ग्राफ देखो स्लोप घटती जा रही है, ठीक है। ये इक्वेशन किसके हिसाब से दे रखी है? कंसंट्रेशन के हिसाब से। तो अगर कंसंट्रेशन देखें तो इस तरफ बढ़ रही है और इस तरफ ये लाइन नीचे की तरफ आ रही है, तो नेगेटिव स्लोप है इसलिए लाइन नीचे आ रही है। सी किसको डिनोट करता है? इंटरसेप्ट को। इंटरसेप्ट क्या है? लैम्डा नॉट एम। मतलब अगर ये ग्राफ यहां कहीं टच करता तो वो जो इंटरसेप्ट होता वो किसको डिनोट करता? लैम्डा नॉट एम को, बोले तो Limiting Molar Conductivity को डिनोट करता। ए स्लोप है जो डिपेंड्स करती है किस पर, अभी अपन ने देखा ए स्लोप होती है और वो टाइप ऑफ इलेक्ट्रोलाइट पे डिपेंड करेगी। अब टाइप से क्या मतलब है कि जैसे NaCl और KCl है तो ये दोनों एक कैटायन और एक एनायन बनाएंगे, तो इस पैटर्न के जितने भी होंगे जिसमें एक कैटायन एक एनायन बनाएंगे उसके लिए ए सेम रहेगा। CaCl2 MgCl2 ये ऐसे है जिसमें दो एनायन बन रहे हैं एक कैटायन बन रहा है, ठीक है, तो उसके हिसाब से अपन ने, सॉरी दो एनायन एक कैटायन नहीं, कैटायन के ऊपर चार्ज कितना है? प्लस टू, और एनायन के ऊपर चार्ज कितना है? माइनस वन, तो उस हिसाब से टू वन लिखा हुआ है। यहाँ वन वन क्यों लिखा हुआ है? Na plus C L minus, दोनों के ऊपर एक एक चार्ज है। यहाँ टू वन क्यों लिखा हुआ है? Ca के ऊपर मतलब कैटायन के ऊपर दो चार्ज है, एनायन के ऊपर एक चार्ज है। अगर इस वाले को देखें तो इनमें दोनों कैटायन और एनायन दोनों पे दो दो चार्ज है, तो ये इस पैटर्न पे डिपेंड करेगा कि एनायन पर कितना चार्ज है, कैटायन पे कितना चार्ज है। तो वन वन वाले जितने भी इलेक्ट्रोलाइट होंगे उनके लिए ए सेम रहेगा, टू वन वाले जितने भी होंगे उनके लिए सेम रहेगा। इसलिए ये लिखा हुआ है एक इस पे डिपेंड कर रहा है, टाइप ऑफ इलेक्ट्रोलाइट पे डिपेंड कर रहा है। लैम्डा नॉट एम जो कि इंटरसेप्ट है वो Limiting Molar Conductivity को डिनोट करता है। अब अपन ये निकाल सकते हैं, कैसे निकाल सकते हैं? देखो ये रेड कलर की लाइन इधर तक तो अपन ने इसमें भी बनाई थी, इसको आप एक्स्ट्रा प्लॉट कर लो। एक्स्ट्रा प्लॉट मतलब स्केल रखो और सीधा आगे खींच लो और आगे खींच लो, तो ये यहां कहीं टच होती, जहां पर टच होती उस कंसंट्रेशन पे देखो कंसंट्रेशन कितनी हो गई? जीरो। तो जीरो कंसंट्रेशन पे जो कंडक्टिविटी होती है वही तो क्या कहलाती है? Limiting Molar Conductivity. तो limiting molar conductivity strong electrolyte की कैसे निकाल सकते हैं? एक्स्ट्रा प्लॉट करके। डायरेक्ट क्यों नहीं निकाल सकते? देखो डायरेक्ट निकालने के लिए जैसे जैसे अपन कंसंट्रेशन घटाएंगे बढ़ती रहेगी। Limiting Molar Conductivity वहां आएगी जहां कंसंट्रेशन ऑलमोस्ट जीरो हो जाए। अब वहां पर कंडक्टिविटी कैलकुलेट करना मुश्किल होगा, तो अपन आधा ग्राफ ड्रॉ कर लेंगे और फिर एक्स्ट्रा प्लॉट करके क्या निकाल लेंगे? Limiting Molar Conductivity, ठीक है। तो ये तो था अपने स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट। अब चलते हैं वीक इलेक्ट्रोलाइट। वीक इलेक्ट्रोलाइट में कौन कौन से आते हैं? वीक एसिड आएगा और वीक बेस आएंगे। वो किस में आएंगे? वीक इलेक्ट्रोलाइट में आएंगे।
इन पे भी क्या होगा, डाइल्यूशन बढ़ाने पर मोलर कंडक्टिविटी बढ़ेगी, जैसे कि इधर भी बढ़ी थी, लेकिन यहां बढ़ना रैपिडली होगा। देखो इस तरफ जाते हैं तो डाइल्यूशन होता है, जैसे जैसे इस तरफ जा रहा हूं डाइल्यूशन बढ़ता जा रहा है और मोलर कंडक्टिविटी एकदम बढ़ गई, ठीक है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि यहां पर वीक इलेक्ट्रोलाइट था। वीक इलेक्ट्रोलाइट जो होते हैं जनरली पूरी तरीके से आयोनाइज नहीं होते, जब उसमें डाइल्यूट किया तो वो और ज्यादा आयोनाइज हुआ। जैसे जैसे डाइल्यूट करते रह गए आयोनाइजेशन की अमाउंट बढ़ती गई और आयंस ज्यादा बने तो कंडक्टिविटी एकदम बढ़ने लगी। तो as dilution increase, degree of dissociation increase, so molar conductivity जो होती है वो इंक्रीज होती है। पर यहां पर क्या प्रॉब्लम, ये ग्राफ लास्ट में जाके एकदम सीधा हो गया, तो इसको मैं एक्स्ट्रा प्लॉट नहीं कर सकता। अगर इधर से खींचूंगा तो ये सीधा ही रहेगा, ये कभी भी इस लाइन को टच नहीं करेगा। तो अपन molar limiting molar conductivity extra plot करके तो निकाल नहीं सकते। तो कैसे निकालेंगे? Kohlrausch Law से। क्या होता है वो लॉ और कैसे निकालते हैं वो अभी अपन समझते हैं। पहले आप इसे अच्छे से नोट कर लीजिए, ठीक है। Limiting Molar Conductivity जो होती है वीक इलेक्ट्रोलाइट की, वो किससे निकालेंगे? Kohlrausch Law से। तो सबसे पहले अपन समझते हैं कि Kohlrausch Law होता क्या है और फिर अपन Kohlrausch Law का इस्तेमाल करके अपन limiting molar conductivity weak electrolyte की कैसे निकालते हैं वो सीखेंगे, ठीक है। तो देखो यहां देखते हैं Kohlrausch Law क्या है। Limiting molar conductivity of an electrolyte can be calculate as sum of individual contribution of anion and cation of electrolyte. इसका क्या मतलब है? आपको Limiting Molar Conductivity निकालनी है तो आप कैसे निकाल सकते हैं? जो कैटायन है उसकी Limiting Molar Conductivity कितनी है और जो एनायन है उसकी Limiting Molar Conductivity कितनी है, उनका टोटल, जितने टोटल कैटायन है और जितने टोटल एनायन है उनका जो Limiting Molar Conductivity का सम होगा वो नेट इसका दे देगा। Limiting Molar Conductivity ये क्या है? कैटायन के नंबर, ये क्या है? कैटायन की Limiting Molar Conductivity, ये एनायन के नंबर, ये एनायन की Limiting Molar Conductivity. कैसे? देखो एक एग्जांपल से समझते हैं। जैसे मान लो मुझे NaCl की निकालनी है, तो अपन सब जानते हैं कि जब NaCl को आयोनाइज करेंगे तो क्या बनेगा? Na plus और Cl minus, एक Na plus और एक Cl minus. तो लैम्डा नॉट NaCl किसके बराबर होगा? Lambda naught Na plus lambda naught Cl minus. आगे कोई नंबर क्यों नहीं लगाएंगे? क्योंकि इनके नंबर कितने हैं? एक एक, ठीक है। यहां पर ये लैम्डा और यहां पर ये लैम्डा इस्तेमाल करेंगे। ये कैपिटल लैम्डा होता है, ये स्मॉल लैम्डा होता है, ठीक है। MgCl2 का निकालना है। जब MgCl2 को आयोनाइज करते हैं तो अपन को पता है क्या बनेगा, Mg plus two और Cl minus, ठीक है। तो Mg plus two है तो Mg plus two के लिए lambda naught Mg plus two लिख दिया, Cl minus के लिए लैम्डा नॉट Cl minus लिख दिया। लेकिन MgCl2 में दो Cl minus बनेंगे, देखो Cl के नीचे कितने हैं? दो, तो दो Cl minus बनेंगे, इसलिए आगे दो लगा दिया।
जैसे मान लो कि मुझे निकालना हो A L two O three का निकालना हो, तो क्या होगा, ए एल प्लस थ्री और ओ माइनस टू, सही है। तो इसके लिए क्या लिखेंगे, अ, ये तो हो गया ये। अब एल्यूमिनियम कितने हैं, दो, और ऑक्सीजन कितने हैं, तीन। तो अपन ऐसे लिखेंगे lambda naught A L two O three equal to, ये कितने हैं, दो है ना, तो दो लिखेंगे, फिर lambda naught A L plus three, और ये कितने हैं, तीन, तो तीन lambda naught O minus two, ठीक है। इस तरीके से लिखते हैं। इस पर एक न्यूमेरिकल भी आ जाता है। देखो न्यूमेरिकल एकदम सिंपल सा है, अपन को क्या करना है, lambda naught M G plus two दे रखा है, lambda naught C L minus दे रखा है, और कह रहा है M G C L two का निकालो। तो lambda naught M G C L two क्या होगा, इसमें देखो ये वाला केस लगेगा, एक एम जी प्लस टू बनेंगे, दो सी एल माइनस, तो यहाँ लिखेंगे lambda naught M G plus two. यहाँ आगे नंबर क्यों नहीं आ रहा, क्योंकि एम जी प्लस टू कितना बनेगा, एक, और सी एल माइनस के आगे कितने लगा दिए, दो लगा दिए। अब दोनों की वैल्यू पुट कर देंगे। Lambda naught M G plus two की वैल्यू कितनी दे रखी थी, one zero six, lambda naught C L minus की वैल्यू कितनी दे रखी, सेवेंटी सिक्स पॉइंट थ्री, वो रख के सॉल्व कर लेंगे और आंसर निकाल लेंगे। Limiting Molar Conductivity की यूनिट क्या होती है, siemens centimetre square mole inverse, तो वो लगा देंगे। अब इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे वो देखते हैं अपन, ठीक है। अ, तो पहला इस्तेमाल है, इसकी पहली एप्लीकेशन है कि वीक इलेक्ट्रोलाइट की Limiting Molar Conductivity अपन निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे, अच्छे से सुनना। जैसे मान लो C S three C O H एक क्या है, वीक बेस है, वीक बेस है तो वीक इलेक्ट्रोलाइट होगा। अब इसकी मोलर कंडक्टिविटी कैसे निकालेंगे, तो इसके लिए अपन क्या करेंगे, तीन स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट इस्तेमाल करेंगे। क्या इस्तेमाल करेंगे, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट। इलेक्ट्रोलाइट कितने इस्तेमाल करेंगे, तीन। तीन क्यों करेंगे, ध्यान से सुनना। अगर मैं इसको आयोनाइज करता हूं तो क्या बनेगा, एक बनेगा C S three C O minus, एक क्या बनेगा, एच प्लस, ठीक है। तो एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट मुझे ऐसा लेना है जिसमें C S three C O minus आता हो, एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट मुझे ऐसा लेना है जिसमें एच प्लस आता हो। तो C S three C O minus किस स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में आता है, एक सॉल्ट में आता है जिसका नाम है C S three C O O N A, ठीक है। और H किस में आता है, एच सी एल में आता है, ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, स्ट्रॉन्ग एसिड है। तो अब मुझे एक और स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट लेना है, वो क्यों लेना है, देखो यहां पर मुझे क्या चाहिए, C S three C O minus और एच प्लस, लेकिन इस वाले में एन ए प्लस एक्स्ट्रा है, देखो एन ए प्लस है ना, और इस वाले में क्या एक्स्ट्रा है, सी एल माइनस एक्स्ट्रा है। तो एक इलेक्ट्रोलाइट मैं ऐसा लूंगा जिसमें ये दोनों कैटायन आते हो, कौन सा होगा, एन ए सी एल। वापस रिपीट कर रहा हूं, C S three C O H था, तो एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट ये लिया, क्यों लिया, क्योंकि ये C S three C O minus देगा। ये क्यों लिया, क्योंकि ये एच प्लस देगा। अब ये क्यों लिया, क्योंकि इसमें एन ए प्लस एक्स्ट्रा है, इसमें कौन सा एक्स्ट्रा है, सी एल, तो एन ए सी एल ले लिया, ठीक है। अब अपन क्या करेंगे, इसको इधर लिखेंगे, ठीक है, और इसकी सॉरी इसकी वैल्यू अपन को निकालनी है। बस इतना याद रखना कि ये किसके बराबर होता है, ये याद रखना, ये होगा किसके बराबर, lambda naught C H three C O O minus plus lambda naught H plus के बराबर, ठीक है। अब डायरेक्ट तो निकाल नहीं सकते क्योंकि ये वीक इलेक्ट्रोलाइट है, लेकिन ये जो अपन तीन इस्तेमाल कर रहे हैं ये तो स्ट्रांग है। अब पहले मैं इसके लिए Kohlrausch Law लगाता हूं, तो lambda naught C H three C O minus plus lambda naught N A plus. फिर मैंने ये लगाया lambda naught H plus lambda naught C L minus. इन दो इक्वेशन से देखो क्लियर हो जाएगा। इस वाले इक्वेशन में मेरे को ये मिल जाएगा जो मेरे को चाहिए, इस वाली इक्वेशन से मुझे H plus मिल जाएगा जो मुझे चाहिए, लेकिन ये दो एक्स्ट्रा आ रहे हैं, एक ये और एक ये, तो इसको हटाने के लिए एक और स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट लूंगा NaCl, उसका lambda naught Na plus Cl minus. अब मैं क्या करूंगा, इन दोनों को तो ऐड कर दूंगा। किन दोनों को ऐड करूंगा, जिसमें मेरे वीक इलेक्ट्रोलाइट का या तो कैटायन है या एनायन है। तो इस वाले में कैटायन था, इस वाले में एनायन था, तो सॉरी इस वाले में एनायन था, इस वाले में कैटायन, तो मैं इन दोनों को तो ऐड कर दूंगा। जो एक्स्ट्रा वाला था Na plus और Cl minus किसमें था, NaCl में, इसको मैं माइनस कर दूंगा, ठीक है। तो इक्वेशन वन और टू को तो ऐड किया, इक्वेशन थ्री को माइनस कर दिया। अब ध्यान से सुनना, इन तीनों, इन दो को प्लस करना है, ये प्लस का साइन लगा दिया, ये माइनस करना है, ये माइनस का साइन लगा दिया, इसकी वैल्यू ये रही, इसकी वैल्यू, फिर प्लस HCl की वैल्यू ये रही HCl की वैल्यू, फिर माइनस करके NaCl का, तो इसके आगे भी माइनस आ गया, इसके आगे भी माइनस आ गया। अब होगा क्या, देखो Na plus से Na plus cut जाएगा ये वाला, इस वाले से ये भी कट जाएगा, पीछे क्या बचेगा lambda naught C S three C O minus और लैम्डा नॉट H plus, और ये दोनों का सम देखो, ये दोनों का सम किसके बराबर होता है, इसके बराबर। अब अपन एक इक्वेशन निकल गई, क्या मैं इसकी वैल्यू निकाल सकता हूं एक्स्ट्रा प्लॉट करके? निकाल सकता हूं क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है। क्या इसकी निकाल सकता हूं? निकाल सकता हूं, ये भी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है। क्या इसकी निकाल सकता हूं? निकाल सकता हूं, ये भी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है। इन तीनों की वैल्यू पुट करेंगे तो सॉल्व करेंगे तो इसकी आ जाएगी, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, जैसे मान लो कि एग्जाम में तुम्हें क्या है कि H2O की निकालो, किसकी निकालो, H2O की, इसी मेथड से। तो पहले देखेंगे H2O में आयन कौन से होते हैं, H plus और OH माइनस। तो पहले तो मुझे दो ऐसे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट यूज करने हैं जिसमें H plus हो और OH माइनस। तो H plus तो निकल जाएगा HCl में, तो एक ये ले लूंगा, OH माइनस निकल जाएगा NaOH में, वो स्ट्रॉन्ग बेस होता है, एक ये ले लूंगा। इन दोनों की मोलर कंडक्टिविटी को तो क्या करूंगा, ऐड करूंगा। अब माइनस करने के लिए कौन सा लूंगा, तो इस वाले में Cl extra आ रहा है, इस वाले में Na extra आ रहा है, तो माइनस क्या कर दूंगा, NaCl की मोलर कंडक्टिविटी। इस तरीके से अपन निकालते हैं। एक बार ये नोट कर लीजिए, इस पर एक न्यूमेरिकल भी देखते हैं और साथ ही साथ में अपन क्या करते हैं, एक और एप्लीकेशन है उसको भी समझते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और एक क्वेश्चन लेते हैं। देखो इस क्वेश्चन को समझना, इसमें कुछ की मोलर कंडक्टिविटी अपन को दे रखी है और किसी एक की निकालनी है। किस किस की दे रखी है, देखो NaCl की वैल्यू दे रखी है, HCl की दे रखी है और NaAC, AC या एसीटेट आयन को डिनोट करता है। किसको डिनोट कर रहा है, यहाँ पे लिख देता हूँ, कहीं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये बुक में ही ऐसे लिखा हुआ है, ठीक है, मैंने नहीं लिखा, आपको पता होना चाहिए। या AC किसके लिए, C S three C O O minus के लिए, तो NaAC क्या हो जाएगा, C S three C O O N A हो जाएगा। तो किस किस की मोलर कंडक्टिविटी दे रखी है, देखो एक मोलर कंडक्टिविटी दे रखी है, Limiting Molar Conductivity, ठीक है, एक दे रखी है 126.4, एक अपने दे रखी है, किसकी दे रखी है, HCl की दे रखी है, कितनी दे रखी है 425.9, और एक अपन को दे रखी है NaAC का क्या मतलब होता है, C H three C O O N A, इसकी दे रखी है, कितनी दे रखी है 91। ये तीन गिवन है, निकालनी किसकी है, HAC की। AC क्या होता है, C S three C O minus, इसका मतलब Limiting Molar Conductivity अपन को निकालनी है, C S three C O O H की निकालनी। कैसे निकालेंगे, देखो इसकी निकालनी है अपन को, तो उन दो को तो अपन को सम करना है जिसमें या तो C S three C O आता हो या एच आता हो। तो C S three C O आता है इसमें और एच आता है इसके ऊपर वाले में, तो इन दोनों को तो सम कर देंगे। तो HCl और HCl के साथ अपने कौन सा है, C H three C O O N A, इन दो को तो अपन सम कर देंगे। माइनस क्या करेंगे, ये NaCl, क्यों, इसमें Cl extra है, इसमें Na extra है, तो इस वाले को माइनस कर देंगे। बात समझ में आ रही है? अब अपन वैल्यू पुट कर देते हैं। HCl की वैल्यू कितनी है 425.9, इसकी वैल्यू कितनी है 91, ठीक है, और इसकी वैल्यू कितनी है 126.4, ठीक है। तो अपन इसको सॉल्व कर लेंगे, सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा 390.5, ठीक है, और यूनिट क्या हो जाएगी, siemens centimetre square mole inverse, ठीक है। ये निकाल, एक देखो तुम खुद ट्राई करना, बुक में लिखा हुआ है कि मोलर कंडक्टिविटी निकालनी है, Limiting Molar Conductivity निकालनी है वाटर की, कैसे निकालेंगे, तो वाटर मैंने अभी बताया, वाटर क्या आयन बनाता है, H plus और C L, sorry O H minus. तो एक तो अपन इस्तेमाल करेंगे, मैं यहाँ लिख देता हूँ, आप पूरा करके देखना, जैसे अभी मैंने उसका करवाया था ना C S three C O H का, वैसे पूरा सॉल्व करना। एक तो लेंगे, इसका निकालना है, तो एक तो अपन ले लेंगे Limiting Molar Conductivity जो H देता हूँ, H कौन सा होगा, HCl। एक जो OH माइनस देता हूँ, इसके लिए अपन क्या ले लेंगे, NaOH। पर इसमें Cl extra आ गया, इसमें Na extra आ गया, तो माइनस करने के लिए क्या ले लेंगे, NaCl। Check करके देखना इससे आता है या नहीं आता, आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कैलकुलेशन करनी है अपन को डिग्री ऑफ एसोसिएशन की, डिसोसिएशन की, सॉरी, ठीक है, ये डिग्री ऑफ क्या है, डिसोसिएशन करना, ठीक है, डिसोसिएशन। तो कैसे निकालेंगे, मोलर कंडक्टिविटी ऊपर और Limiting Molar Conductivity नीचे रखेंगे तो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन आ जाएगा।
अब मोलर कंडक्टिविटी कैसे निकालेंगे, के अपॉन सी से। जब सी किस में दे रखा हो, मोल पर मीटर क्यूब में दे रखा हो तो ये, और मोल पर लीटर में दे रखा हो तो ऊपर थाउजेंड से मल्टीप्लाई करा देंगे। यहाँ सिंबल चाहे आप एम लिखो चाहे सी लिखो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मेन मुद्दा ये है कि सी कंसंट्रेशन किस में दे रखी है, मोल पर मीटर क्यूब में दे रखी है तो इतना काफी है। मोल पर लीटर में या मोलरिटी में दे रखी है तो आप ये वाला मतलब थाउजेंड से मल्टीप्लाई करा देंगे। और नीचे ये लैम्डा नॉट एम किससे निकाल सकते हैं, Kohlrausch Law से। तो अगर कोई न्यूमेरिकल आए तो ऊपर वाली वैल्यू तो इससे निकाल लेंगे, नीचे वाली या तो क्वेश्चन में दे रखी होगी या Kohlrausch Law से निकाल लेंगे। अब एक और होता है डिसोसिएशन कांस्टेंट, उसका फॉर्मूला होता है C alpha square one minus alpha. अब अल्फा जो है वो अभी अपन ने देखा lambda M upon lambda naught M, तो अल्फा स्क्वायर था तो लैम्डा एम का स्क्वायर लैम्डा नॉट एम का भी स्क्वायर, वन की जगह वन, अल्फा की जगह lambda M upon lambda naught M, LCM ले लिए तो ये आ जाएगा, इससे एक लैम्डा नॉट एम कट जाएगा तो ये फॉर्मूला आ जाएगा, ठीक है। तो ये वाला फॉर्मूला भी लगा सकते हैं कि ये फाइंड करने के लिए, ये भी लगा सकते हैं। अब एक क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है आज के वीडियो का, अच्छे से समझना। देखो कंडक्टिविटी ऑफ ये कंसंट्रेशन दे रखी है, कंसंट्रेशन किसमें दे रखी है, मोल पर लीटर में दे रखी है, मतलब मोलरिटी है, तो थाउजेंड से मल्टीप्लाई कराएंगे ऊपर, ठीक है। और उसकी कंडक्टिविटी की वैल्यू ये दे रखी है, ये कंडक्टिविटी नहीं है, देखो आप कंफ्यूज हो तो इसके पीछे मोल पर लीटर लिखा होता है, कंसंट्रेशन की यूनिट है, और इसमें देखो ये कंडक्टिविटी की यूनिट लगा रखी है तो ये कंडक्टिविटी दे रखी है। अब वो कह रहा है के ए की वैल्यू निकालो और मोलर कंडक्टिविटी भी दे रखी है, तो कंसंट्रेशन दे रखी है, के दे रखा है, लैम्डा नॉट एम दे रखा है, ठीक है। तो अपन को पहले तो अल्फा निकालना पड़ेगा, के निकालने के लिए मुझे क्या चाहिए होता है, अल्फा, तो उसके लिए लैम्डा एम निकालूंगा। लैम्डा एम कैसे निकालूंगा, के अपॉन सी भी लिख सकता था, लेकिन ये कब करता जब सी मोल पर मीटर क्यूब था, पर यहाँ तो मोल पर लीटर दे रखा है, तो K into thousand upon C value put करके लैम्डा एम निकाल लूंगा। अब चाहूं तो लैम्डा नॉट एम और लैम्डा एम और सी की वैल्यू इस वाली इक्वेशन में रख के भी के ए निकाल सकता हूं, और चाहे तो मैं एक और वैल्यू निकाल लूं पहले अल्फा। अल्फा कैसे निकालेंगे, lambda upon lambda M upon lambda naught M, दोनों की वैल्यू पुट करके ये निकल गई, और फिर इस वाले फॉर्मूले में सी और अल्फा की वैल्यू पुट करके निकाल लेंगे, ठीक है। तो ये अपना था, क्या था, Kohlrausch Law, जिसकी दो एप्लीकेशन है, दोनों पे मैंने एक एक न्यूमेरिकल करा दी, बुक में एक दो और मिल जाएंगे, आप उसकी अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, आराम से सॉल्व हो जाएंगे, कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अब अगले वीडियो में अपन क्या करेंगे, इलेक्ट्रोलाइटिक एक सेल और हुआ करता था उसको समझेंगे, फैराडे की लॉ करेंगे, और फिर एक वीडियो अपन बनाएंगे सेल पर, जिसमें सेल और कोरोजन करेंगे। तो दो और वीडियो करूंगा, फिर ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप सब लोग खूब सारा हार्डवर्क कीजिए, खूब खुश रहिए, खूब मस्त रहिए। Thank you for watching.